किसान साथियों, आज ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे यूरिया की ताकत चार गुना तक बढ़ जाएगी तथा गेहूं में उत्पादन में एक बीघे में पाँच से सात क्विंटल तक उत्पादन में वृद्धि होगी, गेहूं में कल्लों की संख्या बढ़ जाएगी तथा गेहूं की चाल में फर्क देखने को मिल जाएगा आपको। नमस्कार किसान साथियों, मैं प्रेम सिंह चारण आज आपको गेहूं में खाद के साथ में क्या प्रयोग करना है जिससे यूरिया की ताकत चार गुना बढ़ जाएगी तथा आपको गेहूं में अद्भुत रिजल्ट देखने को मिलेगा, उसके बारे में विस्तृत जानकारी दूंगा। खेती से संबंधित ऐसे साइंटिफिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा एक वीडियो को लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करें। किसान साथियों, सबसे पहले बात करते हैं कि यूरिया की ताकत को चार गुना कैसे बढ़ाना है तथा उसके बाद में गेहूं में प्रयोग करना है तो गेहूं में अद्भुत रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको जो मैं खाद बताऊंगा उस खाद को यूरिया में मिलाना है। यूरिया में मिलाने के बाद में गेहूं में छिड़क देवे और छिड़कने के बाद में गेहूं में सिंचाई दे देवे, आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। किसान भाइयों, आपको क्या करना है, एक बीघे के लिए एक कट्टा यूरिया खाद का लेना है। जो 45 किलो वाला यूरिया खाद का कट्टा आता है, एक कट्टा यूरिया खाद लेना है तथा उसमें आपको जो मैग्नीशियम सल्फेट आता है, मैग्नीशियम सल्फेट का सात से लगाकर 10 किलो का कट्टा आता है, वो सात से 10 किलो मैग्नीशियम सल्फेट लेना है और उसको यूरिया में मिक्स कर देवे। मैग्नीशियम सल्फेट जो सेकेंडरी पोषक तत्व है, ये फसल के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, लेकिन बहुत सारे किसान भाई इस द्वितीयक पोषक तत्व को फसल में प्रयोग नहीं करते हैं। मैग्नीशियम सल्फेट को 10 किलो को एक यूरिया खाद के कट्टे में मिक्स कर देवे, यूरिया खाद की ताकत दो गुना बढ़ जाएगी। लेकिन मैंने कहा था कि मैं यूरिया खाद की ताकत चार गुना बढ़ाऊंगा, तो और बताता हूं आपको इसके साथ में क्या मिलाना है। एक कट्टे में 10 किलो मैग्नीशियम सल्फेट मिलाइए यूरिया के साथ में, 10 किलो जिंक सल्फेट मिलाइए। जिंक भी फसलों के लिए बहुत ज़रूरी होती है, तो 10 किलो जिंक मिलाइए। जिंक जिंक सल्फेट का कट्टा आता है, उस कट्टे को एक यूरिया बैग के साथ में मिलाइए। जिंक सल्फेट से भी आपको अद्भुत रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको एक किलो सल्फर लेनी है। सल्फर भी फसलों के उत्पादन के लिए बहुत ज़रूरी होती है किसान भाइयों, लेकिन हम सिर्फ एक ही रट पकड़ कर बैठ चुके हैं कि यूरिया का प्रयोग करिए, यूरिया का प्रयोग करिए। यूरिया से सिर्फ नाइट्रोजन की पूर्ति होती है, अन्य पोषक तत्वों की पूर्ति नहीं होती है। इसलिए आपको जो फसल में पोषक तत्वों की कमी है उन सारे पोषक तत्वों का प्रयोग करना होगा। तो अब बात करते हैं कि हमने क्या क्या प्रयोग किया। यूरिया का एक कट्टा लिया 45 किलो का, उसमें सात से दस किलो मैग्नीशियम सल्फेट डाली, उसमें सात से दस किलो जिंक सल्फेट डाली तथा एक किलो सल्फर डाली। तो इसमें सल्फर की भी पूर्ति हो गई, जिंक की भी पूर्ति हो गई, मैग्नीशियम की पूर्ति भी हो गई तथा नाइट्रोजन की भी पूर्ति हो गई। नाइट्रोजन फसल के लिए बहुत आवश्यक है, लेकिन जो द्वितीयक पोषक तत्व होता है जैसे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम पत्तियों के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। जिस तरह हमारे रक्त में जो हीमोग्लोबिन होता है वो रक्त निर्माण के लिए बहुत ज़्यादा कारगर होता है। उसी तरह पत्तियों के अंदर क्लोरोफिल निर्माण के लिए मैग्नीशियम बहुत ज़रूरी होता है। मैग्नीशियम होगा तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अच्छी होगी तथा पौधा अच्छी वृद्धि करेगा, उत्पादन में भारी वृद्धि देखने को मिलेगी, पौधे में कल्लों की संख्या बढ़ेगी तथा एक बीघे में आपको पाँच से सात क्विंटल उत्पादन देखने को मिलेगा। इस खाद को मिक्स करके खेत में छिड़क देवे। एक बीघे में एक कट्टा यूरिया का लेना है और मैंने जो बताया ये फॉर्मूला अपनाना है। एक बीघे में छिड़क देवे, छिड़कने के बाद में इसमें सिंचाई दे देवे, आपके फसल की ग्रोथ आपको बहुत शानदार देखने को मिलेगी। किसान साथियों, खेती से संबंधित ऐसे साइंटिफिक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवे तथा मैं इतने रिसर्च के बाद वीडियो बनाता हूं तो वीडियो को लाइक करके मुझे मोटिवेट ज़रूर करें। जय जवान जय किसान।